नमस्कार दोस्तों, आप सब कैसे हैं? फाइनली एक ग्रेट अपडेट आ चुका है WhatsApp के अंदर। मतलब आप दो अकाउंट यूज करते हैं WhatsApp के, तो अब आप एक ही एप्लीकेशन में यूज कर पाएंगे, क्योंकि इंडिया में मैक्सिमम लोग दो WhatsApp का यूज़ करते हैं। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ जरूर कहना चाहूँगा, क्योंकि आप डायरेक्टली अमेजोन फ्लिपकार्ट से कुछ प्रोडक्ट खरीदते हैं तो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव पड़ते हैं। आप डायरेक्टली चाहते हैं कि सेलर से आपको बहुत ज़्यादा चीपेस्ट प्राइस में प्रोडक्ट मिल जाए, तो इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया है, तो आप डायरेक्टली वहाँ पे जो आपको प्रोडक्ट चाहिए, जो आपको सर्विस चाहिए, वो सब कुछ ले सकते हैं बहुत ज़्यादा चीपेस्ट प्राइस में। बैक ऑन आते हैं, क्योंकि इंडिया में मैक्सिमम लोग दो WhatsApp यूज़ करते हैं, या तो वो एक नॉर्मल WhatsApp इंस्टॉल करके रखते हैं अपने मोबाइल में, या दूसरी बिजनेस WhatsApp जिसका एक्चुअली उन लोगों के लिए कोई काम नहीं होता, तब भी वो इंस्टॉल करके रख सकते हैं, जिससे कि वो एटलीस्ट एक मोबाइल में दो WhatsApp यूज़ कर पाए। तो फाइनली यहाँ पे कुछ WhatsApp और मेटा की तरफ से अपडेट आने के बाद, नहीं तो कुछ लोग ऐसा भी करते थे कि दो मोबाइल कैरी करते थे, तो फाइनली वो टेंशन खत्म हो जाएगी पूरी तरीके से, क्योंकि मेटा ने फाइनली WhatsApp को कुछ नए तरीके से अपग्रेड कर दिया कि अब अब दो अकाउंट जो है एक नॉर्मल WhatsApp के अंदर यूज़ कर पाएंगे। थोड़ी सी जो मतलब बात करी जाए तो उलझाने जैसी वाली चीज़ें हैं वो मैं आपको डिस्कस कर दूं। नोटिफिकेशन की जो स्विच, अभी आप मेन एक WhatsApp यूज़ कर रहे हैं लेकिन दूसरी पे आपको स्विच करना पड़ेगा, तो वो जो बंद रहेगी उसका नोटिफिकेशन मिलेगा तो यस आपको मिलेगा। कोई आपको मैसेज करता है तो आपको वहाँ पे शो ऑफ करेगा कि ये स्विच वाली WhatsApp का है, तो आपको वहाँ पे स्विच करनी पड़ेगी दूसरे नंबर पे। बस ये है कि एक ही एप्लीकेशन पे दो यूज़ कर पाएंगे। फिर दूसरी दिक्कत आती है कि क्या मैं दो अकाउंट एक्सेस कर पाऊंगा, ईमेल आईडी है, क्योंकि बैकअप इंपॉर्टेंट होता है। तो यस आप दोनों एक्सेस भी कर पाएंगे, जिसमें कि आपको दोनों ईमेल आईडी जो है एक ही मोबाइल में एक्सेस करनी पड़ेगी। ये थोड़ी सी दुविधा की बात होती है, क्योंकि यहाँ पे लोग अलग-अलग ईमेल आईडी का यूज़ करते हैं अलग-अलग कॉन्टैक्ट सेव करने के लिए, तो वहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। बात करी जाए तो क्या इसमें भी मुझे वही फीचर देखने के लिए मिलेंगे कि एंड टू एंड इनक्रिप्टेड, जिसमें कि डेटा सेव हो सकता है? तो यस बिल्कुल, मतलब सेम ही रहेगी, कुछ ज़्यादा बिग चेंज नहीं होगा। बस ये है कि स्टोरेज कैपेसिटी जो है आपके मोबाइल की वो बढ़ जाएगी, क्योंकि आप एक WhatsApp को एक मोबाइल में यूज़ करते हैं, दूसरे WhatsApp को दूसरे मोबाइल में, तो वहाँ पे अलग-अलग स्टोरेज मिल जाते हैं। तो यहाँ पे थोड़ी सी खिचड़ी जरूर पकने वाली है। देखते हैं मेटा इसे किस तरीके से आपके लिए एडजस्ट बनाता है और किस तरीके से और अच्छी तरीके से रिप्रेजेंट करना है। स्विच करने के लिए कुछ ज़्यादा मतलब मेन स्क्रीन पे नहीं आएगा, जहाँ पे आपकी प्रोफाइल पिक्चर चेंज होती है वहीं पे आपको स्विच ऑफ का आइकॉन देखने के लिए मिलेगा, जिससे कि आप WhatsApp को इस तरीके से स्विच कर पाएंगे। सबसे अच्छी बात यह है, क्योंकि यहाँ पे बात करी जाए तो अभी आपको कब से ये अपडेट मिलना शुरू होंगे, तो इसी हफ्ते से आपको अपडेट मिलना शुरू हो जाएंगे। मतलब इस वीक के अंदर ही आपको ऑफिशियल अपडेट आ जाएगा WhatsApp के अंदर, जिसमें कि आप दो WhatsApp एक ही WhatsApp एप्लीकेशन पे यूज़ कर पाएंगे। एक सबसे बड़ा सवाल आता है कि क्या सब लोगों को मिलेगा, तो ऐसा नहीं है सब लोगों को मिलेगा। फर्स्टली जो है लॉन्च किया जाएगा वो एंड्रॉयड यूज़र्स के लिए किया जाएगा, लेकिन आईफोन यूज़र्स को इस बार भी वेट करना पड़ेगा। ये अपडेट कब आएगा अभी कोई ऑफिशियल अपडेट की इन्फॉर्मेशन नहीं आई है कि इस वीक आएगा या इस महीने आएगा, लेकिन जैसे ही आएगा तो हमारा WhatsApp Channel इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप वहाँ पे जाके ज्वाइन कर सकते हैं। जैसे ही आएगा या कोई रिलीजिंग डेट आती है तो आपको वहीं पे भी अपडेट कर देंगे। बाकी रेगुलर वीडियो आपको मिल जाएगी, उसके लिए बस आपको एक छोटा सा काम जरूर करना है, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा रेगुलर अपडेट के लिए। धन्यवाद।